हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपकी कैनन का नया मॉडल लॉन्च हुआ है 2725, उसके बारे में थोड़ा सा आ, आपको नॉर्मली जानकारी देने जा रहा हूँ कि इसमें क्या-क्या कंपनी ने चेंजेस किए हैं और इसमें आपको क्या-क्या नया फीचर देखने को मिलेगा। तो बेसिकली आप जो है ये अभी शायद ही किसी ने मॉडल इंस्टॉल किया हो या कुछ लोगों ने किया भी होगा, बट मैं आज पहली टाइम ही कर रहा हूँ, तो मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या-क्या है, तो फर्स्ट टाइम ये देखिए, ये मशीन की बॉडी लुक वगैरह अच्छा कर दिया है, देखने में बहुत अच्छी लगती है मशीन। <clears throat> टोटल टच है, तीन बटन केवल दे रखे हैं ऊपर बस कीबोर्ड पे, ठीक है। तो ये आप देखिए, मैं फ्रंट दिखाता हूँ, इसमें टोनर और ड्रम कैसा होता है। तो टोनर और ड्रम इसमें कलर मशीन के जैसा ही होता है, सेम, कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। ये देखिए कलर मशीन की तरह लेफ़्ट साइड में डीपी यूनिट और राइट साइड में ये लेफ्ट डीपी यूनिट है और ये ड्रम यूनिट, ठीक है। सेम कलर मशीन की तरह ही है, जैसे कि आपने कलर मशीन कभी देखी हो तो। और टोनर भी वैसे ही है जैसे कलर मशीन में लगता है, ठीक है, उल्टा सीधा लगेगा ही नहीं, ठीक है। और इसमें भी एक चिप होती है, इस टोनर में एक चिप होती है। देखिए जो गोल्डन कलर की जो दो टिप दिख रही हैं, ये चिप है, ठीक है। इससे ही मशीन सेंस करती है, ठीक है। अगर नहीं होगी तो ये सेंस करेगी और डुप्लीकेट टोनर अगर ऐसा कुछ एरर देगी तो आपको ओके करेंगे तो भी चल जाएगी, ठीक है। तो ये रहा टोनर। और इसमें क्या है, लेज़र कस्टमर को ही क्लीन करने के लिए दे दिया है, बहुत अच्छा फीचर जो दिया है। ये देखिए, ये, ये जो स्टिक है नीले कलर की, इसको निकालना है आपको। और यहाँ पे ये देखिए, ये जो ये खांचा है, इसमें आपको ये नीचे करके ऐसे पूरा अंदर तक डाल देना है, ठीक है। कभी लाइट कॉपी आए तो ऐसे करके दो बार साफ कर दीजिए और आप लगा दीजिए। तो इस तरह से इसमें जो है इंजीनियर की कोई लगभग ना के बराबर ही ज़रूरत है। आप खुद भी, जो यूज़र है वो खुद भी इसको क्लीन करके लाइट कॉपी का सॉल्व कर सकता है। और इस तरह से स्टिक यहाँ लग जाएगी, ठीक है। ये यहीं लगी रहेगी, जब आपको लाइट कॉपी का इशू हो तो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए कलर मशीन की तरह इसमें ऊपर एक ट्रे जिसमें केवल ए फोर लगेगा और इसको आराम से करेंगे, देखिए अपने आप अंदर चली जाती है ट्रॉली, ठीक है। ये वेस्ट बॉक्स इसमें ये दे रखा है कलर मशीन की तरह सेम, ठीक है। इस तरह से आप ये वेस्ट बॉक्स है जैसे कलर मशीन में होता है, और इसको उसी तरह से ही क्लीन किया जाता है। और नीचे ये सेकंड ट्रे है, इसमें ए थ्री ए फोर जो भी पेपर आप लगाना चाहें लग जाएगा, ठीक है। तो ये रही हमारा ट्रे दोनों, और इसको भी आराम से छोड़ेंगे, खट खट नहीं करना, इसमें आराम से ही निकालना है और आराम से लगाना। बहुत अच्छा फीचर दे रखा है। ये बाईपास ट्रे है, मल्टीपर्पज़, यहाँ आप ए फोर ए फाइव लीगल जो भी पेपर लगाना चाहे लगा सकते हैं। अभी मैंने ए फाइव आर लगा रखा है, ठीक है। पेपर जाम हो जाए तो कभी इधर निकालने के लिए इधर से आप पेपर निकाल सकते हैं, ठीक है। और इसमें फिक्सिंग भी चेंज हो गई है, फिक्सिंग भी कलर मशीन वाली ही यूज़ की गई है। जैसे कलर मशीन में फिक्सिंग यूनिट होता है वैसे ही होता है, ठीक है, हीटर यूनिट जिसको बोलते हैं। तो ये, और यहाँ से देखिए हाथ बना हुआ है, यहाँ से आप प्रेस करके डोर को बंद करें जब भी बंद करें। तो इस तरह से ये हो गया। और ये देखिए ए डी एफ तो नॉर्मल जैसे सबका रहता है, पच्चीस पच्चीस का था, सेम वैसे ही है इसमें भी, ठीक है, मिलता मिलता जुलता ही है। और बाकी तो प्लेटन कवर से अगर यूज़ करेंगे तो नीचे देख लीजिए, नीचे तो वही है, कोई इशू नहीं। बाकी ये दो तीन बटन ऊपर दे रखे, काउंटर का है, एनर्जी सेव का है, होम का है और स्टॉप का। बाकी ये इसमें ये टच पैनल है जैसे कलर मशीन में होता है, कॉपी कर लीजिए। और ये एक पेन पेन दे रखा है स्टिक, जिससे आप इसे चला भी सकते हैं, ठीक है, किसी को भी कोई भी फीचर पे चला सकते हैं, टच से भी चला सकते हैं और इससे भी चला सकते हैं, कोई इशू नहीं है। कलर मशीन की तरह इसमें भी सारे फीचर हैं, जितने फीचर कलर मशीन में हैं उतने फीचर इसमें भी है। Scan to folder, scan to mail, scan to pen drive, pen drive से प्रिंट, मोबाइल से प्रिंट, ये सब इसमें है, ठीक है। तो ये सब आराम से आप निकाल सकते हैं। काउंटर का बटन है, एनर्जी सेव, बस इतने ही बटन है, ठीक है। काउंटर निकालना है तो चेक काउंटर का बटन प्रेस करेंगे और मशीन का पूरा डिटेल ये देखिए आ जाएगा। और इस डिटेल को बाहर निकालना तो प्रिंट और यस कर देंगे तब भी निकल आएगा, ठीक है। ये है टू सेवन टू फाइव मॉडल, ठीक है। तो ये बस इसमें इतने ही फीचर्स हैं। मशीन देखने में अच्छी लग रही है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। सारे एडवांस मशीन के ही फीचर इसमें आ गए हैं, ठीक है। बाकी सब बढ़िया है। कुछ डाउट हो तो कमेंट करिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.